नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी RASHID KHAN को जीत का हीरो मानते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। आईपीएल में आज कोलकाता और हैदराबाद के बीच दूसरा क्वालिफायर मैच खेला गया, जिसमें हैदराबाद ने रोमांचक मुकाबले में 14 रन से जीत दर्ज की। इस जीत के साथ हैदराबाद आईपीएल के फाइनल में पहुंच गया है, जहां उनका सामना एक बार फिर से चेन्नई से होगा। इस सीजन में चेन्नई ने हैदराबाद को तीनों ही बार हराया है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, आईपीएल 2018 का फाइनल एसआरएच और सीएसके में से कौन सी टीम जीतेगी? अपना जवाब comment बॉक्स में जरूर दें। मैच के बाद केन विलियमसन ने बड़ा बयान दिया। विलियमसन ने कहा कि हमारे लड़कों ने आज बहुत ही अच्छा जज्बा दिखाया, यह बहुत ही अच्छा प्रयास था। केकेआर एक अच्छी टीम है, यह मैच किसी भी तरफ जा सकता था, लेकिन आज के मैच में हमारे बल्लेबाजों ने गजब का साहस दिखाया, जिससे कि हम इस टोटल तक पहुंच सकें। मुझे लगा कि शुरुआत में यह मैच उनकी तरफ झुक रहा था, लेकिन हमारे गेंदबाजों ने मैच में हमें वापस ला दिया। केन ने कहा कि आज के मैच में RASHID KHAN कमाल की फॉर्म में थे। उन्होंने आज जिस तरह खेला काबिले तारीफ था, उसके लिए यह सीजन बहुत ही अच्छा गया है, लेकिन हम उससे अभी भी आखिरी मैच में अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद रखेंगे। फूलल सतोप, वो हमारा बेहद ही महत्वपूर्ण खिलाड़ी है। हम उस पर कोई भी दबाव नहीं डालेंगे ताकि वो फाइनल में अच्छा प्रदर्शन कर सकें। हमारी टीम ने काफी अच्छी खेल भावना का प्रदर्शन किया, जिसमें राशिद आज बहुत ही कमाल के थे। वो एक बहुत ही अच्छा टैलेंट है, उसके पास बहुत ही अच्छा रवैया है, जो हैदराबाद की टीम चाहती है। विलियमसन ने कहा कि आज के मैच में Rashid Khan man of the match के असली हकदार थे, लेकिन उसके अलावा टीम के अन्य खिलाड़ी भी काफी अहम थे, जिसके बिना जीत संभव नहीं थी। साहा के चोटिल होने के बाद गोस्वामी ने अच्छा खेल दिखाया और भी बहुत से प्लेयर्स के चोटिल होने पर टीम ने अच्छा प्रदर्शन किया। ओवरऑल हमारी टीम के सभी खिलाड़ियों ने अपना अच्छा खेल दिखाया। अब हमारा मैच चेन्नई से होगा, जो इस आईपीएल की सबसे मजबूत टीम है। वो फाइनल के असली हकदार हैं। हमें फाइनल जीतने के लिए चेन्नई के खिलाफ बहुत ही अच्छी क्रिकेट खेलनी होगी।